हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ डायनापार एक्यू इंजेक्शन का फुल रिव्यू। आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ उस इंजेक्शन का इस्तेमाल कब किया जाता है, क्या बेनिफिट है, क्या साइड इफेक्ट है, डोज एंड ड्यूरेशन क्या है, या फिर कह सकते हैं डॉक्टर इसको किस बीमारी में, किस कंडीशन में पेशेंट को ज़्यादा प्रिस्क्राइब करते हैं। ये सब चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ फुल डिटेल में। सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और आज का जो रिव्यू है आपको सिंपल लैंग्वेज में बताने वाला हूँ इसके क्या बेनिफिट है, क्या साइड इफेक्ट है। सो फ्रेंड लीजिए स्टार्ट कर लेते हैं। बात कर लो इस इंजेक्शन की। ये डायनापार इंजेक्शन आपको हर एक मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल और सेकंड बात यह है कि ए शेड्यूल एच ड्रग है, आप विदाउट डॉक्टर की एडवाइस के बिना इसको मत यूज़ करें, आपको साइड इफेक्ट देखने को मिल सकता है अगर विदाउट इन्फॉर्मेशन अगर कोई भी मेडिसिन आप यूज़ करते हैं तो। लीजिए बात कर लेते हैं अब इसके बेनिफिट की और इसका रिव्यू कर लेते हैं थोड़ा सा कंपनी का। उसकी पैकिंग इस तरह है, देख पा रहे हैं डब्बे में। मेरे पास जो है सैंपल पीस है, इसका जो नियर अबाउट एमआरपी होता है ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास है। तो इसकी पैकिंग जो होती है वन एम एल में आता है, आप देख पा रहे हैं इस तरह के एम्पुल में होगा कांच के। इसको हल्का सा प्रेस करेंगे तो यहीं से ब्रेक हो जाएगा टक करके, और इसको लोड करके इसको यूज़ करते हैं। इसके साथ और भी इंजेक्शन मिक्स, मिक्स होते हैं अकॉर्डिंग टू कंडीशन। तो जो लोग मेडिकल फील्ड के हैं वो तो पता है इसके साथ अगर इसकी जो कहते हैं पावर बढ़ाने के लिए इसके साथ डेक्सोना या बेटनीसोल मिक्स कर लेते हैं अकॉर्डिंग टू कंडीशन, इनको जो नीड लगती है ये डॉक्टरों को ही पता होता है। हर डॉक्टर का अपना अलग अलग हिसाब किताब होता है इसको यूज़ करने का। तो इसको सेल्फ मत यूज़ करें, नॉलेज के लिए है आपके जो इन्फॉर्मेशन है। तो ये दो एक एम एल की इसके अंदर होती है जो मेडिसिन है, एक एम एल का रहेगा और एक एम एल की एम्पुल में आएगा। सिंगल डोज ओनली होता है, वन टाइम इसको यूज़ किया जाता है सिर्फ। उसको ब्रेक करके ऑन द स्पॉट इसको यूज़ करना होता है, ऐसे नहीं है इसको ब्रेक करके आप इसको शाम को यूज़ करें, ऐसा नहीं है। तो ऑन द स्पॉट इसको यूज़ करना होता है तोड़ने के बाद। तो ये तो हो गया इसके जो रिव्यू पैकिंग का हो गया। और बात कर लेते हैं इसको यूज़ किस किस कंडीशन में डॉक्टर करते हैं, क्या लक्षण दिखता है। जो डायनापार है इसका जो मेनली इंग्रेडिएंट है डाइक्लोफेनेक इंजेक्शन। तो डाइक्लोफेनेक ऑन यूज़ किया जाता है मेनली पेन के लिए। पेन चाहे किसी भी तरह का हो, लाइक डेट आप कह सकते हैं, मसल्स पेन हो, ज्वाइंट्स पेन हो, डेंटल पेन हो, स्टमक पेन हो, या आर्थराइटिस की प्रॉब्लम हो, या कहीं चोट लगी, इंजरी लगी, या फ्रैक्चर हो गया बॉडी पर, तो कह सकते हैं ऑल ओवर जो भी किसी भी तरह का पेन होता है तो उस कंडीशन में इसको यूज़ किया जाता है। उसका रिजल्ट बहुत अच्छा है क्योंकि ये एक्वा टच कंपनी का, फार्मा कंपनी का प्रोडक्ट है और उसके जितने भी प्रोडक्ट हैं बहुत ही एथिकल है और बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट मिलता है यूज़ करने के बाद। और जितने जो भी डॉक्टर्स को यूज़ करते हैं बहुत अच्छा रिजल्ट बताते हैं, इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो सो इसी करके आपको इसका मैं रिव्यू कर रहा हूँ। और बात कर लेते हैं अब इसके, ये तो हो गया बेनिफिट। और इसकी मैं साइड इफेक्ट की बात करूँ तो ऐसे साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है। समटाइम्स ऐसे होता है कि जो डायनापार इंग्रेडिएंट है किसी किसी को एलर्जी कर जाता है, उस कंडीशन में क्या होगा कि ऑल ओवर बॉडी में इचिंग होने लगेगा, घबराहट होगी, बेचैनी होगी, स्किन पर रेडनेस हो जाएगा, दाने पड़ जाएंगे। तो इस ऐसी कुछ कंडीशन लगती है तो ऑन द स्पॉट अपने डॉक्टर को दिखाइए या फार्मासिस्ट को दिखाइए ताकि वो कोई इंजेक्शन लगा दे आपको रिएक्शन खत्म करने का। और अदरवाइज जो मरीज डॉक्टर को जाने से पहले ही बता दे, अगर कोई इंजेक्शन लगा रहे हैं तो अपनी हिस्ट्री जरूर बता दें। अगर आपको लीवर या किडनी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो इनको बताइए, या शुगर भी बढ़ रहा हो तो बताइए इनको। और जो ब्लड प्रेशर के पेशेंट है वो भी अपना जो डेली रूटीन में जो इनका ब्लड प्रेशर रहता है इनको बता दीजिए, हम जो भी हम ब्लड प्रेशर की मेडिसिन चलती है ताकि डॉक्टर अवेयर हो जाए। तो ये सब बातों का ख्याल रखना होता है इस इंजेक्शन को लेने से पहले। और उसको लॉन्ग टाइम नहीं यूज़ किया जा सकता क्योंकि कई लोगों को पेन बहुत ज़्यादा होती है, कह सकते हैं अर्थराइटिस की पेन, तो डॉक्टर इसको ज़्यादा से ज़्यादा इसको बहुत कम शॉर्ट टाइम के लिए इसको यूज़ करते हैं जब ज़्यादा पेन होती है। पेन आराम होने के बाद इस इंजेक्शन को छोड़ देते हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है आप इंडिविजुअली इसको लेके लगवाएं तो आपको साइड इफेक्ट देखने को बहुत ज़्यादा मिलेगा अगर आप अपनी मर्जी से इसको यूज़ करेंगे। और कुछ कंडीशन ऐसे होती है जैसे किसी को पथरी का भी दर्द होता है तो उस कंडीशन में भी इसको यूज़ किया जाता है, बहुत अच्छा इसका रिजल्ट होता है पथरी के दर्द में, तो उस कंडीशन में भी यूज़। और बहुत सी कंडीशन होती है, तो आप लोगों को अगर कोई माइंड में कोई भी सवाल जवाब है तो आप कमेंट करेंगे तो आपको मैं इसका रिप्लाई दे दूंगा 24 घंटे के अंदर अंदर। जब भी मैं अपना मैसेज चेक करूंगा तो आपको रिप्लाई मिल जाएगा। और आपके माइंड में इसके रिगार्डिंग या इसके अलावा और भी किसी मेडिसिन का रिव्यू चाहते हैं या इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो कमेंट करिए, आपका जो रिप्लाई होगा आपको कॉन्टैक्ट कर लिया जाएगा और आपको रिप्लाई मिल जाएगा। ये तो हो गया इसके बेनिफिट और साइड इफेक्ट। इसकी डोज एंड ड्यूरेशन की बात करूँ तो एक ही इंजेक्शन वन डे में बहुत है, एक दिन में रिजल्ट बहुत अच्छा। ज़्यादा पेन होती है तो ही डॉक्टर्स को बहुत सीरियस कंडीशन में ही दो टाइम यूज़ करते हैं, अदरवाइज वन टाइम बहुत होता है। तो सो फ्रेंड्स, आज के लिए वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना मत भूलिएगा, क्योंकि वीडियो बनाने के लिए बहुत एफर्ट करना पड़ता है, टाइम निकाल के बनाना पड़ता है। तो सो फ्रेंड्स, एक लाइक तो बनता है और आप कमेंट करना मत भूलिएगा, कमेंट जरूर कर दें, क्योंकि कमेंट से भी पता लगता है हाँ आपके जो माइंड में क्या चल रहा है, नेगेटिव पॉजिटिव जो भी हो एक्स वाई जेड, आप कमेंट जरूर कर दें। सो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। Thanks for watching, have a nice day. और अगर आपके माइंड में कोई भी सवाल जवाब है तो कमेंट जरूर करिएगा और लाइक करना मत भूलिएगा। और जो लोग चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले टाइम में मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको जाए। So friends, have a nice day.